नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Capital TV Bihar का खास कार्यक्रम रूबरू। और रूबरू में आज हम आपको ले चलेंगे रघुनाथपुर की जंग में। सिवान का ये चर्चित विधानसभा क्षेत्र, जहां पर ये कहा जा रहा है कि जो 24 या 25 का जो चुनाव होगा, चुनाव जब हो जाए, 24 में हो जाए, 25 में हो जाए, एक घमासान मचने वाला है। बड़े बड़े किरदार इसमें शामिल होने वाले हैं, बड़े बड़े नाम हैं। शहाबुद्दीन के बेटे ओसामा साहब का नाम चल रहा है, रईस खान का नाम चल रहा है, विक्रम कुमार का नाम चल रहा है और एक और बड़ा नाम चल रहा है जो नाम है मोहम्मद कैफ उर्फ बंटी का। तो क्या ये चार चार बड़े बड़े सूरमा रघुनाथपुर के सीट को हॉट सीट बनाने जा रहे हैं? आज हमारे साथ खुद मौजूद हैं मोहम्मद कैफ उर्फ बंटी जी। उनसे हम जानेंगे कि उनकी दावेदारी रघुनाथपुर सीट के लिए कितनी मजबूत है और उनके सामने जो चुनौती है, चाहे वो ओसामा साहब हो, विक्रम कुमार हो या रईस खान हो, उससे वो कैसे निपटेंगे। आइए उनसे सीधी बात करते हैं। मोहम्मद कैफ साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है Capital TV Bihar में।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी सर, बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें अपने रूप मौका दिया।
जो रघुनाथ जी रघुनाथपुर की जी रघुनाथपुर की जो सीट है वो हॉट सीट बन चुकी है, बड़े बड़े किरदार हैं वहाँ पर 25 की जंग के लिए। आप अपनी चुनौती कहाँ देखते हैं रघुनाथपुर में मोहम्मद कैफ साहब?
देखिए, हमारी जो मांग थी, जो 2020 में मैंने जब अपना राजनीतिक करियर को शुरू किया जबरदस्त तरीके से, तो मैंने देखा कि सारण कमिश्नरी से लेके हमारे कौम को बहुत ही नजरअंदाज किया गया।
जी।
तो मैंने सोचा कि अरे सबसे पहले तो अपनी कौम को मजबूत कीजिए, उसके बाद ही ना आप मजबूत होइएगा। तो मैंने अपने एक नारा दिया, मजबूर नहीं मजबूत बने, क्योंकि मजबूरी में सिर्फ आपको इमोशनल में आंसू मिलेगा और मजबूती में प्रोफेशनल बनिएगा तो सब कुछ मिलेगा।
हम्म, हम्म,
तो मैंने इस नारा को देते हुए तो आज बहुत खुशी इस बात की है कि सारे मुसलमानों की ही बात आप कर रहे हैं और मुसलमान को ही आप नाम लिए हैं, जिसमें एक नाम है विक्रम कुंवर का, जो काफी पीछे पिछले लगभग दस दो हजार पंद्रह में वो जीते हुए थे, उनके बाद उनकी टिकट शायद
जी जी। ना ठीक है, उनको टिकट नहीं दिया गया, वहाँ दूसरे लोग खड़े हो गए। जी, तो हमारा सवाल ये, जी एक मिनट कैफ साहब, हमारा सवाल यही है कि 18% मुसलमानों की आबादी, आप जो मुद्दा उठा रहे हैं कि मजबूर नहीं मजबूत बनिए, 18% आरक्षण आबादी के बावजूद आरजेडी जैसी पार्टी भी मुसलमानों को टिकट नहीं देती है रघुनाथपुर जैसे सीट पर, तो इस पर आप क्या कहते हैं?
देखिए, राष्ट्रीय जनता दल को आप कहिएगा डायरेक्ट तो ये सही नहीं है कि राष्ट्रीय जनता दल टिकट है। राष्ट्रीय जनता दल तो कुछ यहाँ के जो रहनुमा थे, आमिर थे, जो मुसलमानों के ने, नेता थे, उनको टिकट देने का काम करती थी। अब वो मुसलमान को क्यों नहीं देते थे, ये सवाल है। और यही जंग लेके आए थे। अगर राष्ट्रीय जनता दल जिनको सर्वे सर्वा बना के रखी है सारण कमिश्नरी में, मुसलमानों का बड़ा चेहरा है, तो टिकट उनको देती है तो टिकट उनका काम, तो ये टिकट नहीं मिलना एक बहुत बड़ा दुर्भाग्य की बात था। और ये क्वेश्चन राष्ट्रीय जनता दल पे नहीं लगनी चाहिए, क्योंकि राष्ट्रीय जनता दल बखूबी ये काम किया है और यहाँ के जो रहबर भी वो नहीं काम किए, तो ये अफसोस रहा। और यही कारण है कि सिवान और सारण कमिश्नर मुसलमान पीछे और दबा रह गया।
तो आपका आ, कहने का मतलब है कि शहाबुद्दीन साहब ने उस तरह से टिकटों का बंटवारा नहीं किया मुसलमानों के बीच में? आपका इशारा किन के तरफ है?
मैंने है ही नहीं, अगर है तो बता। तो हम तो डायरेक्ट बात करते हैं, हमको डायरेक्ट बात करने भी आता नहीं है। आप उठा के देख लीजिए, बीस सालों में किसी मुसलमान को टिकट मिला है तो बताइए आप। मुसलमानों को कोई भी एक, अगर एक वर्ड भी होगा कि मुसलमानों को हक मिलना चाहिए, मुसलमानों को टिकट मिला है, तो यहाँ के जो भी आज तक जो मुसलमान के बिहार के जो बड़े बड़े चेहरे हैं, उनसे आप एक भी आप स्टेटमेंट दिखाइए, उनका तो स्टेटमेंट ही नहीं आएगा। और यही कारण है कि हमारा जब नेता ही नहीं बन पाया, हमको टिकटें नहीं मिल पाया, तो हमारी कौम पीछे चली गई। हमारी तादाद ज्यादा है लेकिन हमारी हिस्सेदारी बिल्कुल ही जीरो बराबर एक तरह से है।
देखिए मोहम्मद कैफ साहब, इसका मतलब है कि आप ये कह रहे हैं कि जो वहाँ के बड़े चेहरे थे मुसलमान के, सारण के शहाबुद्दीन साहब, सब लोग जानते हैं उनको, तो क्या उन्होंने मुसलमानों की हकमारी हकमारी की मुसलमानों की? हमको हाँ में ना जवाब दीजिए आप कि वो हकमारी किया शहाबुद्दीन ने मुसल
बिल्कुल हाँ, मैं हाँ, मैं वही कह रहा हूँ कि शहाबुद्दीन साहब को टिकट मिलना, लोग कहते हैं यहाँ के बड़े बड़े जो नेता है वो सब कहते थे कि टिकट तो बांटने का काम हमारे मरहूम डॉक्टर मोहम्मद शहाबुद्दीन साहब का था, तो मैं क्यों नहीं उन, मैं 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 राष्ट्रीय जनता दल को क्यों बोला, इसीलिए तो मैंने बोला कि मजबूर नहीं मजबूत बना।
जी।
और यही यही तो सबसे बड़ी विडंबना है कि जब भी मुसलमान सिवान में कभी भी अपना पैर जमाने की कोशिश करता है तो उसके साथ कुछ ना कुछ अलग हो जाता है, चाहे वो बीजेपी का एजेंट हो जाए या फिर दलाल हो जाए या फिर किसी पार्टी का आदमी बन के आता है। ये बहुत बड़ा विडंबना है खासकर सिवान में।
अब हम आते हैं मोहम्मद कैफ साहब, रघुनाथपुर सीट को लेकर आप भी तैयारी कर रहे हैं, आपके दिल में भी चुनाव लड़ने की इच्छा है, बहुत सारे और कैंडिडेट हैं, तो आपकी तैयारी क्या चल रही है रघुनाथपुर सीट को लेकर?
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, मेरी तैयारी बहुत जोरों शोर से चल रही है। 2020 में जो मैंने कोरोना काल में जो मेहनत किया और लोगों को जो जागरूक किया, जहाँ लोग पहुंच नहीं पाते थे वहां मैं खड़ा होके पूरे लगभग दो लाख मैंने मास्क बांटा। तो खैर उन बातों पे नहीं जाऊंगा। मेरी तैयारी बहुत मुकम्मल चल रही है और मैं पार्टी समर्पित हो चुका हूं, क्योंकि मैं मैं विरोध से करके राष्ट्रीय जनता दल के और फिर मैं 2020 में चुनाव लड़ा था। लेकिन इस बार बहुत खुशी की बात है कि हमारे वेरिय नेता से बात हुई है कि सिवान में लगभग सौ में सौ परसेंट टिकट मुसलमानों को मिलने जा रहा है। ये बहुत बड़ी उपलब्धि है मोहम्मद कैफ के लिए।
अच्छा, जो आप
जो एक रुकावट था, जो रुक के रखा था, वो अब वो नहीं चलता। जी, जो एक रुकावट था, जो रुक के रखा कि अब मुसलमानों का एक ही चेहरा पे चेहरा पे मिलेगा, नहीं, नहीं ऐसा नहीं, अब टिकट मिल रहा है।
जी जी आ, आपकी जो
ये बहुत बड़ी उपलब्धि है सिवान के हर मुसाब जो नेता उभर के भी आ रहे हैं, चाहे वो जिला परिषद हो या फिर आप जिला परिषद के उपाध्यक्ष एक लेडीज है, मुसलमान है। अभी हमारे यहाँ गोपालपुर में एक वो नगर पंचायत की चुनाव है, वहां भी अध्यक्ष मुसलमान है। आपको बड़िया में चले जाइए तो आप दो हजार बीस के पहले जाइएगा तो ये चेहरे नजर आता ही नहीं था। और अल्लाह का शुक्र है कि सारे लोग अब समझ रहे हैं कि जरूरत है हमारी कौम को पिलर की, जरूरत है हमारी कौम की ताकत की।
अभी आरजेडी से हरिशंकर यादव वहाँ के सीटिंग एमएलए हैं, क्या आपको लगता है कि इनका टिकट काट करके मोहम्मद कैफ को टिकट राष्ट्रीय जनता दल लालटेन थमा दिया जाएगा? आपको क्या लगता है, कोई बातचीत हुई है आपको पटना में, कोई आश्वासन मिला है, कोई भरोसा मिला है आपको?
हरिशंकर यादव जी जो हैं, जितना उनको काम करना चाहिए उतना काम वो किए नहीं और लोगों में रोष है, इसीलिए तो इसीलिए तो राष्ट्रीय जनता दल का वहां पर जो पिछले 2024 का जो चुनाव हुआ है उसमें रिजल्ट साफ लगता है कि राष्ट्रीय जनता दल वहां कमजोर नजर आई है।
जी।
तो जो कमजोर नजर आई है तो इस वजह से निश्चित तौर पे इस बार नया फेरबदल होगा। और मैं कह रहा हूं कि मुझे लड़ने का शौक भी है और मैं अपने काम जमात को आगे बढ़ाने के सोचता हूं, लेकिन अगर मेरी जमात को टिकट मिलती है ना तो मोहम्मद कैफ को सबसे बड़ी उपलब्धि होगी,
तो
सबसे बड़ी उपलब्धि होगी कि मेरी जमात को टिकट मिलना।
नहीं, ठीक है, आप सही कह रहे हैं कि आपके जमात को टिकट मिले, लेकिन आपको टिकट मिले इसका कोई भरोसा आपको पार्टी नेतृत्व ने दिया है अभी तक?
बिल्कुल ना, बिल्कुल बिल्कुल नाउमीदी कुफ्र है, हम इस्लाम वाले हैं, बिल्कुल हम लोग को उम्मीद है। और जो मैंने लड़ाई लड़ा है तो आज ही, तभी तो आज मुसलमान मुसलमान सब चिल्ला रहे हैं, अल्पसंख्यक अल्पसंख्यक कर रहे हैं, भागीदारी हिस्सेदारी। या बीस के पहले तो आवाज भी नहीं निकलती थी सिवान में, कोई उठने से डरता था, कोई बोलने से डरता था, कोई कुछ कह पाता था मुसलमान में भी तो मिल रहा है ना। तो जरूरी हम हमको पहला वर्ड वो था जब जो बड़े नेताओं से बात हुई तो उन्होंने कहा कि इस बार मुसलमानों को, अल्पसंख्यक को, माइनॉरिटी के लोगों को टिकट मिलेगी। और उस आशा में अगर अल्पसंख्यकों की बात हो रही है तो मैं भी अल्पसंख्यक में आता ही हूं, तो मुझे उम्मीद लगाना चाहिए और उम्मीद है कि इस बार जरूर बड़ा फेरबदल होगा सिवान में। और जो वर्चस्व जो छह सीट बनी है उसको बरकरार रख रखने की कोशिश होगा कि हमारा जो माई समीकरण यहाँ जो बिगड़ा हुआ है उसे बिगड़ने ना दिया जाए, बल्कि उसको संभलने दिया जाए, क्योंकि देश का जो हालात है टोपी पे या जान पे सब चल ही रहा है, तो कहीं ना कहीं इस बार जो है राष्ट्रीय जनता दल के वरीय नेताओं ने बहुत अच्छी तरीका से उन्होंने सोच समझ के इस प्री प्लानिंग की तरफ सिवान में अक्सर काम कर रहा है। जो 2024 में जो मुस्लिम और यादव में जो बहुत बड़ा डिस्टेंस बना, उस डिस्टेंस को खत्म करने के लिए कहीं ना कहीं अच्छे पहल जरूर होगी और इंशाल्लाह 2025 में मुसलमानों को टिकट मिलना तय है भैया हमारे यहाँ।
मोहम्मद कैफ साहब, अभी आपने बात की माई समीकरण की, तो जो चर्चा है रघुनाथपुर में, अभी तो चुनाव का ऐलान नहीं हुआ है, अभी चर्चा ही हो रही है कि वहाँ से ओसामा साहब भी चुनाव लड़ेंगे, रईस खान भी चुनाव लड़ेंगे, आपकी भी दावेदारी है, मजबूत दावेदारी है, तो लगता नहीं है कि माई का जो वोट है वो बट जाएगा और उसका फ़ायदा भारतीय जनता पार्टी उठा के ले जाएगी या जनता दल यूनाइटेड उठा के ले जाएगी, विक्रम कुमार उठा के ले जाएंगे?
देखिए, राष्ट्रीय जनता दल का जो एक समीकरण है, हमारे नेता ने कहा कि ए टू जेड प्लस बाप, लेकिन उन चीजों को मैं हटाऊंगा।
जी।
आपने बोला माई समीकरण सिवान में खासतौर, तो आखिर माई समीकरण को कितना नुकसान उठाना पड़ेगा, चाहे यादव हो या मुसलमान हो, दोनों को तो नुकसान उठाना पड़ रहा है, सिर्फ मुसलमान ही थोड़े नुकसान उठा रहे हैं, ऐसा तो नहीं है। अगर आप माई समीकरण के साथ नहीं जाएंगे, राष्ट्रीय जनता दल के साथ नहीं जाएंगे, तो सिवान के मुसलमान कहाँ जाएंगे? बीजेपी में जाएंगे, जिसने टोपी पे आवाज उठाई, जिसने आवाज अजान पे आवाज उठाई, जिसने बाबरी मस्जिद की शहादत की, जिसने मदरसे बंद करने की बात की, सब 2025 में संभल जाएंगे। जितना जरूरी है बिहार को बचाना जरूरी है, और बखूबी इस बार मुसलमान समझ चुके हैं कि 20 साल लगातार हार चुके हैं, वो लगातार 20 साल चार मरतबा एमपी का इलेक्शन हार चुके हैं, तो निश्चित तौर पर वो समझ रहे हैं अगर यहाँ अगर सीट जीतती तो हमारा दे प्रदे, देश में कहीं ना कहीं और मजबूती होगी। तो ये बात तो कंफर्म हो गया कि इस बार मुसलमान माई समीकरण बनेगा, क्योंकि दोनों दोनों जातियों के लिए बहुत ही जरूरी है। एक तरफ तेजस्वी को बनाना है, दूसरे तरफ अपने इज्जत प्रतिष्ठा और सुरक्षित होना है, ये दोनों के लिए बड़ा जरूरी है। तो इस बार निश्चित तौर पे माई समीकरण बिगड़ने वाला नहीं है। हाँ, ये सब हो रहा है, जैसे कि बड़े बड़े नाम आ रहे हैं कि इनके चुनाव जीतने थे, तो इन ये चुनाव जीत ये क्या जीत सकते हैं? अगर इनके पास समीकरण ना रहे, पार्टी का पार्टी का साथ ना रहे, तो बिल्कुल वही हाल होगा जो चौबीस में हुआ है। तो फिर तो हम लोग बर्बाद हो जाएंगे। तो अब चौबीस बर्बाद हो गए, पच्चीस से बर्बाद हो गए, तो हम तो चाहेंगे ही नहीं किसी भी हाल में पहले जीत चाहिए। नेता अगर उठता है तो पहले अगर पार्टी से उठेगा तो, तो और अच्छा है, और नहीं उठेगा तो चौबीस का भुगतान आप देख ही लिए कि क्या हुआ है चौबीस में, कैसे सारे लोग जो एक उत्साह थे कि इस बार चुनाव लगभग सिवान में बदल चुका है, सिवान जीत रहा है, लेकिन क्या हुआ? जो एनडीए का जो एनडीए की जो सोच है और खासकर जो फारडो लोगों पे जो भरोसा किया गया, खासकर सिवान के बड़े घराने के लोग, क्या हुआ? फेल हो गए।
तो आपको लगता है कि जी।
भैया फेल होना ही है, आप किस पे पीछे जा रहे हैं? आप वही पीछे जाइए जहां आपका चीज को जब से छूटा है, जब से छूटा है तब से हमारी हाथ की सामना पड़ा सर। तो हम लोग बिहार में कहीं ना कहीं एक जगह हो जाएंगे, कहीं कुछ होने वाला नहीं है।
तो ये थे हमारे साथ मोहम्मद कैफ साहब और बंटी जी भी के नाम से भी जाने जाते हैं। साहब कह रहे हैं कि हमको मजबूत बनना है, मजबूर नहीं रहना है। और माई समीकरण अगर एकजुट नहीं होगा तो पिछले बीस, 20 साल से जो हम शिकस्त खा रहे हैं, आगे भी शिकस्त मिलेगी। माई को एकजुट रखना है, tejashwi yadav को बिहार का सीएम बनाना है और सिवान की सारी सीटें, छः की छः सीट राष्ट्रीय जनता दल के झोली में डालनी है। तो फिर सबको मिल के काम करना पड़ेगा। और रघुनाथपुर सीट से अपनी दावेदारी को वो बताते हैं कि वहाँ पर दावेदारी है।
और एक, एक, एक सर एक मैं कुछ कहना,
जी बताइए, बोलिए।
एक कुछ कहना चाहता हूं कि सर आपने, हाँ कहना चाहता हूं, आपने सर कहा कि ओसामा साहब आ रहे हैं, रईस खान आ रहे हैं, तो रईस खान को भी राष्ट्रीय जनता दल अगर में बातचीत चल रही है, वो भी प्रयास में है कि राष्ट्रीय जनता दल में आए।
जी। जी। जी।
और विगत बहुत सारे लोगों हैं जो हमारे जो हमारे राष्ट्रीय जनता दल में सब लोग आने की सोच रहा है, क्योंकि 24 के चुनाव के बाद पार्टी की जो मजबूती दिखाई दी है, तो कहीं ना कहीं ये जब निर्दलीय अगर आते हैं तो निश्चित तौर पे क्या होगा ये आने वाला दिन तो बताएगा, लेकिन मुसलमानों का बेड़ा पार नहीं होगा, ये आप समझ लीजिएगा। मुसलमानों का बेड़ा, मुसलमान अगर एक आदमी उठे, मजबूती के साथ उठे और पार्टी से उठे, निर्दलीय उठेंगे तो वह वो जमाना नहीं रह गया, पार्टी से उठेंगे तो निश्चित तौर पे हमारी कौम मजबूती की तरफ जाएगी।
जी।
हमारा नेता जो जो tejashwi yadav जी हैं उनको मजबूत मिलेगी। और सबसे जरूरी चीज कि जो ये बार बार जो बगल के राज्य में जो मुसलमानों पे अत्याचार हो रहा है, नाम के मॉब लिंचिंग और तबरेज के चलते फातिमा का घर टूटना और लगातार जो तीन हत्याएं हुई, एक तरह से दो हत्याएं हुई, आपको हाईटेक हत्या बोलेंगे, चाहे मुख्तार अंसारी साहब का हो या शहाबुद्दीन साहब का हो या फिर अतीक अहमद का हो, ये तीनों जो हत्याएं हुई किस बिरादरी से आते हैं, तो ये भी मुसलमान जरूर याद रखेंगे कि अगर यहाँ चूक करेंगे तो तो बगल का राज्य जो उत्तर प्रदेश है वो क्या होगा ये अल्लाह खैर करेंगे। लेकिन उम्मीद है कि इस बार बिल्कुल ही अच्छा होगा। सिवान के मुसलमान एकत्रित होकर एक जगह वोट करेंगे, चाहे यादव हो या मुसलमान हो या फिर अन्य जो दबे कुचले पिछड़े अन्य जातियों में जो आते हैं, वो सारे समीकरण सही रहेगा। नहीं तो 20 सालों से जो ठगा महसूस सिवान की जनता कर रही है, कोई पूछने वाला नहीं है, कोई बोलने वाला नहीं है, कोई देखने वाला नहीं है।
यही सबसे बड़ा सवाल है हम मुसलमानों के। और निश्चित तौर पे आपके चैनल से माध्यम से पूरे बिहार की जनता इस बार सोचेगी कि मोहम्मद कैफ ने क्या कहा था। अगर मोहम्मद कैफ की बात गलत होगी तो निश्चित तौर पे आप फिर दोबारा मैं लाइव नहीं आऊंगा आपके साथ। मैं निश्चित कर रहा हूं कि इस बार जो होगा सिवान के और बिहार के मुसलमान समझ चुके हैं कि इस बार हमारी सरकार बनेगी तभी मदरसा रुकेगा, तभी टोपी बचेगी, तभी मॉब लिंचिंग का मामला होगा। ये सवाल बार बार उठेंगे।
ठीक है मोहम्मद कैफ साहब, आप हमारे साथ जुड़े, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और इस तरह की खबरों के लिए आप देखते रहिए Capital TV Bihar. आपका बहुत धन्यवाद, आपका बहुत शुक्रिया।